So hello and welcome to Khunga academy. और जैसा कि हम लोगों ने देखा कि आपके जितने भी हम लोगों ने ऐसे एनालिसिस किए हैं वहीं से ही आपके सारे के सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो ऐसे में विदाउट वेस्टिंग फर्दर टाइम हम लोग आगे के क्वेश्चंस पे चलते हैं और देखते हैं आपके ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ नवंबर का जो मतलब I mean यहाँ पे आपके फोर्टी फाइव क्वेश्चंस तक होंगे, लेकिन हमें देखना ही है कि आपके ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को कौन से कुछ यूनिक क्वेश्चंस थे, क्योंकि जितनी जो पुरानी आपकी सीरीज़ चल एनालिसिस हुआ है उन सब में हमने ये देखा है कि कई बार क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं। तो it's better कि हम लोग आगे आपके बस ये चीज़ देखते हैं कौन-कौन से आपके यूनिक क्वेश्चंस हैं। कुछ कुछ में हम लोगों ने इन डेप्थ में भी रखा हुआ है, तो उससे देख लेंगे कि कहीं पे हमें एनालिसिस की ज़रूरत पड़ती है या नहीं। ओके, सो आगे चलते हैं। पहला question, who named the Gandhi ji's Satyagraha movement? ये पूछा गया कि जो गांधी जी के सत्याग्रह आंदोलन का नाम था वो किसने दिया है। तो दरअसल एक आपके ना मगन लाल थे। ये कौन थे? तो ये गांधी जी के चाचा के पोते थे, यानी कि समवेयर ये आपके गांधी जी के भतीजे लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप लोगों को खैर ब्लड रिलेशन भी आपकी रीजनिंग में आती है, तो उसको स्ट्रॉन्ग करना। तो आपके मगन लाल आपके बेसिकली गांधी जी के एक रिश्तेदार थे और उन्होंने इसका नाम सत्याग्रह रखा था, जो आपके असहयोग आंदोलन था। सत्याग्रह का मतलब होता है सत्य का आग्रह करना। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग आपके कितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं? तो ये बच्चों आपके 640 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। अभी आपके और डिस्ट्रिक्ट्स बन चुके हैं और समवेयर आपके 700 से ऊपर डिस्ट्रिक्ट हो गए हैं, ठीक है। स्कूप, ये स्कूप वर्ड आपके कहाँ पे यूज़ होता है, ठीक है, बहुत सारे स्कूप है। अब हाँ, कोई अगर ये बोल दे कि ऐसे में कि जो आपके दिल स्कूप करके जो एक शॉट लगाया करते थे, तो वो चीज़ नहीं है जो आपके क्रिकेट में लगता था, बट ये जो स्कूप है आपके, ये हॉकी से रिलेटेड है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर पर्सन, अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो उसे कितने घंटे में मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है? आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि अगर कई का, कभी कभार आपने देखा होगा कि आपको बेल नहीं मिलेगी अगर आपने आ, मतलब फ्राइडे तक अगर नहीं हुआ तो फिर आपकी बेल भी नहीं मिल पाती है, काफ़ी सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो यहाँ पे वैसा सही है ये भी, ठीक है। तो ये चीज़ पूछी गई है आपके, तो यहाँ पे यही चीज़ पूछा गया, अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो उसे कितने घंटे में मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है, ठीक है। 24 घंटे के अंदर पुलिस को उसे ले जाना होता है, वरना ऐसे में जो मजिस्ट्रेट है, मजिस्ट्रेट आगे आपके हाई कोर्ट तक भी केस जा सकता है अगर बहुत ज़्यादा अगर बॉडी नहीं आपकी प्रेजेंट हो रही है केस में तो। और फिर वहाँ से कौन सी रिट आएगी, तो रिट का नाम है मैन हेबिस कॉर्पस, ठीक है, बंदी प्रत्यक्षीकरण, वो आपके रिट लगाई जाएगी। आगे चलते हैं।
किसने सती प्रथा को अबॉलिश किया था? तो हम लोगों ने कई बार देख लिया है क्वेश्चन कि आपके 1828 में, 1828 1829 में आपके सती प्रथा से रिलेटेड एक अधिनियम लाया जाता है, सती अबॉलिशन अधिनियम, ठीक है। और यहाँ पे, और यहाँ पे इसी अबॉलिशन में आपको क्या करना होता है, इसी अबॉलिशन में जो लाया गया था राजा राममोहन रॉय द्वारा लाया गया था। और ये आपके उस समय जो हमारे गवर्नर जनरल था वो कौन था भारत का, ये ईस्ट इंडिया कंपनी का, तो बंगाल का गवर्नर जनरल था, उसका नाम था William Bentinck. Who was the founder of Dev Samaj? अब देखो आर्य समाज पूछ लिया, ब्रह्म समाज पूछ लिया, प्रार्थना समाज पूछ ली, तो एक आपके ना और समाज था उसका नाम था देव समाज। ये देव समाज को किसने बनाया था? तो बच्चे उसी टाइम पे आपके दरअसल ना आ, समाज उत्थान के लिए, इसीलिए इस पीरियड को ना आपके रेनेसां का पीरियड बोला जाता है, पुनर्जागरण का पीरियड बोला जाता है, काल बोला जाता है। और इसीलिए आपके इसमें कि देव समाज के संस्थापक कौन थे, तो उस समय जो बेसिकली आपके एक और समाज लाया गया उसका नाम देव समाज था, ठीक है। और ये शिव नारायण अग्निहोत्री द्वारा, द्वारा लाया गया था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पंचमहल कहाँ है? ये सभी को पता है कि पंचमहल कहाँ पे, सब कुछ लोग आप में से गए भी होंगे। जो कोई भी आगरा जाता है ताजमहल देखने तो वो आपके यहाँ पे फतेहपुर सीकरी ज़रूर होता हुआ आता है, ठीक है। तो पंचमहल कहाँ है? ये आपके फतेहपुर सीकरी में है। कौन सा मुगा, अच्छा ये मैंने ना क्लास में कई बार चिल्ला चिल्ला के आप लोगों को कहा था, बताया भी था कि भाई देखो जिंदा पीर, ये सब आप लोगों से ज़रूर पूछा जाएगा कि लाइव सेंट कौन है, ठीक है, कि कौन इसमें से जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है, तो कौन है वो आपके औरंगज़ेब था। छियासीवें सं-, संविधान संशोधन न जाने कितनी बार आपका आ चुका है, वही बार बार क्वेश्चंस आपके रिपीट हो रहे हैं कि कौन सी एज रेंज है जिसमें कि फ्री एजुकेशन देनी है। तो यहीं से आपका क्या आया था, यहीं से आपका राइट टू एजुकेशन एक्ट आया था, जिसमें आपके निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करने की उम्र कितनी दी गई थी, वो आपकी 6 से 14 साल दी गई थी। From which dance form does Pandit Gopal Prasad Dubey, अब इन्होंने आपसे ना गोपाल प्रसाद दुबे के बारे में पूछ लिया है, तो ये गोपाल प्रसाद दुबे, दुबे जो हैं वो आपके कौन से नृत्य से रिलेटेड हैं? ये छऊ, छऊ है। आपको मुझे राज्य बताना है कमेंट सेक्शन में कि कौन सा राज्य है जहाँ पे आपका छऊ नृत्य है। अगला है यूनिटी डे। यूनिटी डे बच्चों कब मनाया जाता है? ये आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल के, अ, उस दिन दरअसल आपके सला-, सरदार वल्लभ भाई पटेल के जो ये है उनका बर्थडे जिस दिन आता है उस दिन इसको मनाया जाता है। सो 31 अक्टूबर को इसी दिन हमारी जो प्रधानमंत्री थी श्रीमती इंदिरा गांधी जी, उनकी, अ, हत्या कर दी जाती है। और इसी दिन आपके जो आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं उनका भी जन्मदिन इसी डेट को आता है। इसीलिए लेकिन क्योंकि आपके श्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने उन्होंने आपके भारत को जोड़ने के लिए बात की थी, इसलिए आपके पूरा एकत्रित किया था भारत को, भारत के अलग-अलग प्रांतों को, और इसीलिए उनसे रिलेटेड आपके एकता दिवस मनाया जाता है। मनाया कब जाता है? उनके जन्मतिथि पे, ठीक है। और उसका नाम क्या है? 31 अक्टूबर। वो कौन सी है? 31 अक्टूबर, ठीक है। अगला, चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का उद्घाटन किसने किया? तो जाहिर सी बात है ये मतलब क्या नाम है, मोदी जी ने किया था। वहाँ पे आपके काफ़ी सारे ऑप्शंस थे, थोड़ा टफ हो गया था, पर यहाँ से आप लोगों को ये समझना था कि जो उद्घाटन है आपके नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया था। आपसे ना ये भी पूछ लिया गया है कि शतरंज जो ओलंपियाड है ये कौन करवाता है, और हम लोगों ने इस चीज़ को एक बार आपके एनालिसिस में देखा भी था कि ये आपका एफ I D E यानी कि इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ चेस, ठीक है, वो आपके इसे कराती है। तो 2022 में आपके ये कराया जाता है। ऑलराइट, 2022 में लक-, तमिलनाडु में हुआ था। इसमें और क्या हुआ था, विश्वनाथन आनंद ने मशाल रिले की मेजबानी की थी। और इसी के साथ साथ पहले स्थान पर उज़्बेकिस्तान, दूसरे पर अर्मेनिया और तीसरे पर भारत आया था। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, अधिकतर लोग विश्वनाथन आनंद जी के नाम से सोचते हैं कि हाँ भारत ही हर बार पहले आया होगा चेस में, लेकिन ऐसा नहीं है। इसीलिए आपको ना ये रैंक्स ज़रूर पता होनी चाहिए कि पहले नंबर पे आपका कौन आया, तो आपके उज़्बेकिस्तान आया है, दूसरे पे अर्मेनिया आया है, ठीक है, अर्मेनिया जॉर्जिया ये सब एक साथ पढ़ते हैं आपके, और तीसरे पे आपका भारत आया है। तेरहवां क्वेश्चन है कि भाई माइक्रो इकोनॉमिक्स के जनक या सूक्ष्म अर्थशास्त्र के जनक, अर्थशास्त्र के जनक किसे कहा जाता है? तो इनका नाम है अल्फ्रेड मार्शल। एक आपके बहुत बढ़िया इकोनॉमिस्ट हुए थे। ये आपके एक छोटी कंपनी, एक घर, इन सब जगहों पे भी इन्होंने ना आपके अर्थशास्त्र को बहुत अच्छे से समझा था और अध्ययन किया था और उसके बारे में रिसर्च भी की थी। और फिर उसके बाद आपका उनके नाम पे पड़ा कि आपके माइक्रो इकोनॉमिक्स के जो जनक हैं वो कौन हैं, वो आपके अल्फ्रेड मार्शल हैं। अगला क्वेश्चन, जतिन गोस्वामी ये आपके कौन से क्लासिकल डांस फॉर्म से रिलेटेड हैं? अब ये क्या है, ये बच्चे अब आपके सत्रिया से रिलेटेड हैं। अब जतिन गोस्वामी कोई भी होगा ज़्यादा से ज़्यादा इसे किससे सोचेगा, ज़्यादा ज़्यादा वो आपके यूपी या तो फिर बिहार वाले रीजन से होंगे, लेकिन नहीं, ये आपके असम के सत्रिया नृत्य से रिलेटेड हैं। ध्यान देना है, रटना है इस चीज़ को आपको, जिन जिनका भी एग्जाम बचा हुआ है। संगीत नाटक अकादमी, ठीक है, संगीत, संगीत नाटक नाटक अकादमी, तो ये आपके किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? सीधा सीधा आपसे ये पूछ लिया गया है। तो भाई ये कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये आता है आपके मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर, ठीक है। और ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर आता है। इसी के साथ साथ बना कब था, तो ये यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है कि उन्नीस सौ तिरपन में बना था। अभी की इनकी हेड कौन है? इनकी हेड है आपके संध्या पुरेचा नाम है उनका, ठीक है, वो इस संगीत नाटक अकादमी की हेड हैं। ये जो आपकी जो लोहड़ी है, ये लोहड़ी बच्चों फेस्टिवल ये आपके किस राज्य में बोला जाता है, ठीक है। तो जब कभी भी आपका कर्क रेखा, सॉरी मकर रेखा पर सूर्य जब 90 डिग्री के कोण बनाता है, मतलब जो उसकी जब किरणें, जब सूर्य की किरणें आपकी 90 डिग्री के कोण पर किस पे आती है, कर्क रेखा पर आती है, तो आपका क्या हो जाएगा, वहाँ पे आपके मकर संक्रांति, उसको हम लोग सॉरी मकर रेखा पे जब आती है तो इसलिए हम उसको मकर संक्रांति बोलते हैं, ठीक है। ये आपका जनरली 13 या 14 जनवरी को आपके मनाया जाता है। अभी हाल फिलहाल में आपका 14 जनवरी को ये अधिकतर मनाया जा रहा है। तो इसमें अलग-अलग नामों से मनाया जाता है।
जिसमें से आपकी जो लोहड़ी है, ठीक है, तो ये कहाँ बोला जाता है? ये आपके पंजाब में बोला जाता है। उड़ीसा में क्या बोला जाता है? तो इसको संक्रांति, सीधा सीधा संक्रांति कहते हैं। गुजरात में उत्तरायण बोला जाता है। तमिलनाडु में पोंगल बोला जाता है। असम में बिहू बोला जाता है। बिहू इसीलिए आपके बिहू जो आपका फेस्टिवल भी होता है वो इसी समय आपके होता है। बिहू डांस फॉर्म भी है आपके असम का, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में क्या बोला जाता है? खिचड़ी बोला जाता है। आप लोगों ने देखा होगा इस दिन आपके पतंग भी बहुत उड़ाई जाती है, ठीक है। वेस्ट बंगाल में इसे पौष संक्रांति कहते हैं, ठीक है। कर्नाटक में इसे मकर संक्रमण, संक्रांति ना कह के संक्रमण बोलते हैं। तो ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, पश्चिम बंगाल में खिचड़ी एक्चुअली थोड़ा सा ना उल्टा हो गया, ऐसा नहीं है। पंजाब में आप, उड़ीसा में इसको संक्रांति कहते हैं, गुजरात में उत्तरायण कहते हैं, तमिलनाडु में पोंगल कहते हैं, अभी तक सही चल रहा है। असम में बीहू, उत्तर प्रदेश में खिचड़ी, पश्चिम बंगाल में बच्चों यहाँ पे आपके क्या नाम है, पश्चिम बंगाल में भी इसे पौष संक्रांति कहते हैं, ये ध्यान देना। और आपके कर्नाटक में इसे मकर संक्रमण बोलते हैं, तो यहाँ संक्रांति हटा के मकर संक्रमण जरूर कर लेना। और कर्नाटक में इसे आपके क्या बोलते हैं, तो कर्नाटक की जगह, सॉरी, आपके पश्चिम बंगाल में क्या बोलते हैं, तो इसे पौष संक्रांति बोलते हैं। अगले question, how many stages are there in palaeolithic period. जो आपके जो बच्चे पूरा पाषाण काल था, पूरा पाषाण काल दरअसल आपके आगे चल के तीन और खंडों में बढ़ता है, ठीक है। तो वो पूछा जा रहा है कि इसमें कौन कौन सी अवस्थाएँ हैं इसकी। तो दरअसल वही जो बच्चे आपके तीन खंडों में बढ़ता है, कौन कौन से वो खंड थे, तो एक था आपका निम्न पूरा पाषाण काल, लोअर पेलियोलिथिक पीरियड, दूसरा था आपका मध्य पूरा पाषाण काल, middle, that is middle palaeolithic period, और फिर था एक आपका ऊपरी पूरा पाषाण काल यानी कि अपर पेलियोलिथिक पीरियड। बच्चे इसका समय जो देखा जाता है वो देखा जाता है कि आपके 25 लाख वर्ष पूर्व से आपके 10,000 ईसा वर्ष, मतलब क्या ना, सॉरी, ईसा पूर्व वर्ष तक आपके इसको देखा जाता है, क्योंकि उसके बाद से ऐसा कहते हैं कि जो आपके इंसान हैं उनकी खोज हो चुकी थी, मतलब बेसिकली आपके इंसान बन चुके थे अच्छे तरीके से, बस 10,000 साल पहले सारे के सारे आदिवासी थे। ठीक है, आगे चलते हैं। तो उसी का ही आगे का ये है कि प्रागैतिहासिक युग वह समय है जब मानव ने सबसे पहले पत्थर के औजार बनाना शुरू किया था। इस काल के बाद मध्य पाषाण युग प्रारंभ हुआ जब मानव ने पत्थर के औजार बनाना प्रारंभ किया। ठीक है, तो ये बच्चे आपके वही पेलियोलिथिक का मतलब यही होता है, लिथ, लिथ मतलब ही आपका पत्थर होता है। तो उसमें बच्चे जो लोअर है, लोअर में आपका क्या हो जाएगा, एकदम बेसिक से आपके स्टोन्स वगैरह मिलेंगे जिससे कि कोई यूज़ नहीं था। बट अपर लेवल पे जाते जाते उन्हीं स्टोन से आपके बहुत ही बारीक आपके स्पेड्स, स्पेड्स होता है मतलब कि या स्पेड्स बनना शुरू हो जाएँगे और अन्य अन्य औजार आपके बनना शुरू हो जाएँगे। अच्छा, इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया था कौन तबला प्लेयर नहीं है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को इस पूरा एनालिसिस कोई करा लिया जाए, ठीक है, कि अगर कभी भी आपसे कौन नहीं है तो इससे बढ़िया ये जान लो कि कौन कौन है, तो जो कौन कौन है उसमें देख लेते हैं। खैर वहाँ पे आपसे ना उत्तर पूछा गया था कि पंडित हेलो हेलो क्या तो उत्तर आपसे पूछा गया था कि पंडित पन्नालाल घोष, ठीक है, ये कौन है? ये बच्चे आपके ना फ्लूट प्लेयर हैं, यानी ये आपके बांसुरी वादक हैं। और बाकी जो हैं, जैसे आपके अन्य तबला वादक की अगर हम लोग बात करें तो वो हैं आपके अल्मो, अल्मोड़ा रखा खां, ठीक है, जाकिर हुसैन, चतुरलाल, समता प्रसाद मिश्र, ठीक है, इनको आपके ना गुदई महाराज भी बोला जाता है समता प्रसाद मिश्र को, ठीक है। और फिर उसके बाद आपके विशिष्ट लाल मिश्र, कंठे महाराज, किशन महाराज, तो ये सब आपके वो लोग हैं जो कि आपके तबला वादक हैं, ठीक है। और आपके पंडित पन्नालाल घोष, ये क्या थे? ये आपके बांसुरी वादक थे। बच्चों इसलिए हम लोग देखो अभी ना हम लोग बहुत ज़्यादा डेप्थ में इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि जितने भी हमारे क्वेश्चंस थे वो हमने पहले काफ़ी ज़्यादा डेप्थ में कर लिए एनालिसिस, इसलिए अभी हम लोग सिर्फ क्वेश्चंस देखेंगे। मैं इसीलिए स्क्रीन से हटा हुआ हूँ ताकि आप लोग बस क्वेश्चंस देखो और अपना टाइम बचाओ, स्क्रीनशॉट्स को ही कैप्चर कर लो और उसको आप अपना मतलब स्क्रीन सॉरी जो ये पूरी स्लाइड है इसको आप लोग क्या करो, क्लिक करो, स्क्रीनशॉट लो और उसी को बस पढ़ो। और मेरे चाहो तो आप वीडियोस को भी आगे स्किप कर सकते हो, कोई वो नहीं है, ठीक है। तो आपसे पूछा गया कि बृहदेश्वर या राजा राजेश्वर जो मंदिर है ये आपके किस वंश के शासक ने बताया था, बनाया था। और इसे हमने क्लास में भी कई बार देखा है, आपके यहाँ यूट्यूब पे भी मैंने आप लोगों को ये पढ़ाया है कि आपके चोल राजवंश जो था उसमें आपके इस मंदिर को बनवाया जाता है। इसे राजा चोल ने नष्ट कर दिया था, नहीं इसको राजा चोल ने नष्ट नहीं किया था, ये आपका दरअसल क्या नाम है, बनवाया गया था उनके द्वारा, ठीक है, गलती हो गई होगी यहाँ पे। इस मंदिर को, राजा राजेश्वर मंदिर को आपके चोल राजवंश ने बनवाया था, ठीक है। तीन आपके बच्चे चोल मंदिर हैं, कौन कौन से हैं? एक का नाम है जो कि जनरली आपकी द्रविड़ शैली की वास्तुकला में अनुकरणीय है। कौन कौन से हैं आपके? पहला है आपका तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर, जिसे राजा राजा प्रथम ने बनवाया था, ठीक है। दूसरा यहाँ पे लगता है इन लोगों ने थोड़ा सा दिक्कत कर दी है, तो एक आपका बृहदेश्वर मंदिर है, दूसरा आपका सोमेश्वर मंदिर है और तीसरा आपका यहाँ पे राजा राजेश्वर द्वारा हो गया है आपका, जिसका नाम बृहदेश्वर है, सोमेश्वर हो चुका है, और एक आपका है गंगई कोंड चोलेश्वर मंदिर, ऐसे उसका मतलब जो पूरा नाम था वो ये नाम था। अगला है आपके कितने कुल फंडामेंटल राइट्स हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में? फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार कितने हैं, तो वो आपके इसके आपके कितने हो जाएंगे, कुल छः हैं। इनका विवरण कहाँ से कहाँ तक है, तो वो आपके चौदह से अट्ठारह तक आपके समता, ये आपसे बच्चे क्या पूछा गया है, ये आपसे पूछा गया है कि आपके समता का अधिकार पूछा गया है आपसे, इस चीज़ को इक्वालिटी बोलते हैं। दूसरा है आपका क्या, राइट टू फ्रीडम, ये आपके आर्टिकल उन्नीस से लेके आपके बाईस तक हैं, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इस बार गलती हो गई है, आप इन सबको प्लीज़ स्टेटमेंट को हटा के आर्टिकल कर लेना, यहाँ पे इसको अनुच्छेद कर लेना, ठीक है। और ये आपका समता का अधिकार है, ठीक है, वो इस चीज़ को कर लेना। तो आपके बच्चे चौदह से लेके अट्ठारह तक, मैं दरअसल उसके एनालिसिस था, छः आपके कुल मौलिक अधिकार हैं। उन मौलिक अधिकारों में पहला जो है आपके चौदह से लेके अट्ठारह तक है, जिसे आपको समता का अधिकार बोला जाता है, राइट टू इक्वालिटी। फिर उसके बाद आता है राइट आ, क्या नाम है, right to freedom. Right to freedom का मतलब होता है स्वतंत्रता का अधिकार, ये आपके उन्नीस से लेके बाईस तक होता है। फिर आपका आता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, जिसको आपके क्या बोला जाता है, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये आपके तेईस से चौबीस तक आते हैं। फिर बच्चे आपके आता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। तो ये धार्मिक स्वतंत्रता क्या है, इसका मतलब हो जाता है आपके रिलीजियस फ्रीडम का अधिकार, और ये आपके पच्चीस से लेके अट्ठाईस तक आते हैं। फिर उसके बाद जो छठे नंबर पर आता है वो आपके इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड आता है, माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड, और वो आपके कितना हो जाएगा, उनतीस और तीस में आते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, अगला एक क्वेश्चन पे चलते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे शायद इस बार कुछ ज़्यादा ही गलती हो गई। तो यहाँ पे आपके ना पूछा गया था, जो क्वेश्चन था वो ये था कि जो आ, ये पूछा गया कि यदि आपके हाई कोर्ट के जजेस को हटाना है, ठीक है, तो उसके लिए किस तरीके से हटाना पड़ेगा, न्यूनतम आपको कितना यहाँ पे, जैसे कोई भी अगर आपका हाई कोर्ट का जज है उसको हटाने के लिए पहली चीज़ कहाँ पे वो प्रस्ताव पारित होगा, तो वो आपका बच्चे संसद में पारित होगा। संसद में जब पारित होगा तो वो आपके पचास, अगर राज्यसभा में है तो वो आपके पचास, और अगर वो आपके लोकसभा है तो वहाँ पे आपके सौ लोग न्यूनतम आपके उस महाभियोग में शामिल होंगे, ठीक है। उनके द्वारा पहले रेजोल्यूशन पास कराया जाएगा, फिर इस रेजोल्यूशन को स्पीकर को दिया जाएगा, फिर आपके जो सभापति महोदय हैं, ठीक है, या फिर जो सभापति अध्यक्ष हैं, वो क्या करेंगे, वो बोलेंगे कि क्या आप इस चीज़ में मानना चाह, मतलब क्या आप इसको पक्का मानते हैं, अगर हाँ तो बोलिए आए, वरना बोलिए नो। फिर वो तीन बार आए बोलेंगे, और तब तक में आपको क्या करना है, अगर किसी को नो बोलना है तो वो ऑब्जेक्ट कर सकता है, अदरवाइज ये आपका रेजोल्यूशन पास हो जाएगा। जैसे ही आपका रेजोल्यूशन पास होता है उसके बाद आपके चौदह दिन की आ, क्या नाम है मोहलत दी जाती है, चाहे वो आपके राष्ट्रपति हो, चाहे वो आपके जजेस हो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के। और फिर उसके बाद आपके क्या हो जाएगा, आ, उनके रिमूवल, यानी कि उस पर उन पर फिर जांच बैठाई जाएगी, उन आ, देखा जाएगा क्या वो जो उनके खिलाफ जितने भी सबूत हैं क्या वो सही हैं, और फिर उसके बाद आपका रिमूवल प्रोसेस जो है, यानी हटाने का जो पूरा प्रोसेस है उसको शुरू किया जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। और अच्छा, ये आपके कौन से संविधान के कौन से आर्टिकल में लिखा है, तो ये आपके आर्टिकल एक सौ चौबीस में लिखा हुआ है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है, ठीक है। अगला, अब ये यहाँ पे आपसे पूछा है every person who has been arrested and is now detained in defence shall be produce. अच्छा ये एक्चुअली ना फिर से वही रिपीट हो गया है, ठीक है। द फर्स्ट इंडस्ट्रियल पॉलिसी आपके क्या है, ये जो बच्चे आपसे पूछ ली गई है सीधा सीधा कि आपका फर्स्ट इंडस्ट्रियल पॉलिसी कब आई थी, यानी कि पहली औद्योगिक नीति कब आई थी। तो ये आपके जैसे ही भारत देश आज़ाद हुआ था उससे उसके बाद हमारा जो सपना था वो यही था कि हमें पहले इसको खड़े करने के लिए यहाँ पे बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ को खोलना पड़ेगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा औद्योगिकीकरण करना पड़ेगा। और इसीलिए आपकी क्या लाया गया, तो 1948 में आपका प्रथम औद्योगिक नीति आया, ठीक है। फिर आपसे पूछा गया है कि आपके कुल कितने शेड्यूल्स हैं आपके आ, अभी तक जो मतलब जितना भी है आपके शेड्यूल बी जो है इंडस्ट्रियल पॉलिसी का। अब ये आपको बहुत टफ क्वेश्चन हो जाता है कि भाई कोई इंडस्ट्रियल पॉलिसी कैसे जाए याद करके, तो यही पूछा गया है how many industries are there in schedule B of industrial policy of 1956। तो इसका जो उत्तर था वो वहाँ पे कितना था बच्चे, 12 शेड्यूल्स थे। Also contain 12 industries open to both private and public sector. ये जो शेड्यूल बी में, ये जो आपकी अनुसूची बी है, इसके अंदर आपके टोटल कितने हैं, तो 12 और आपके मतलब जो पूछी जा रही है कि कितनी औद्योगिक हैं उसमें, तो उसमें आपके कुल 12 औद्योगिक हैं। कौन कौन से उद्योग हैं, कौन कौन से 12 उद्योग शामिल हैं, तो वो जो कि आपके कैसे हों, पब्लिक सेक्टर वाले हों या प्राइवेट हों, या तो वो आपके सरकारी कंपनियों के भी उद्योग हो सकते हैं या फिर वो आपके प्राइवेट उद-, प्राइवेट कंपनियों के भी जो उद्योग हैं वो हो सकते हैं, ठीक है। ये पूछा गया कि भाई जो आपका टुमकुरु है किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है, तो आपके टुमकुरु कहाँ मिलता है, पहली चीज़ तो ये आपके बेंगलुरु कर्नाटक में मिलता है। किस चीज़ का है, तो ये आपके लौह अयस्क, ठीक है, ये आपके आयरन ओर के लिए है, इस चीज़ का ध्यान रखना। नंबर 1 पे सबसे ज़्यादा आयरन ओर मिलेगा, दूसरे नंबर पे मैंगनीज मिलेगा और तीसरे नंबर पे आपके ग्रेनाइट मिलेगा। फिर उसके बाद कर्नाटक के, अच्छा और अगर कुछ और देख ले तो वो क्या हो जाएगा, जैसे आपके अगर हम लोग लौह अयस्क या फिर आपके आयरन ओर की अगर हम लोग बात करें तो आपके कहाँ कहाँ मिलेगा, तो ये आपके बच्चे कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं कर्नाटका के, वहाँ पे सबसे ज़्यादा मिलता है। जैसे कि एक आपका डिस्ट्रिक्ट है उसका नाम है बिलारी, दूसरा है आपका चित्रदुर्ग, चित्रदुर्ग, तीसरा है चिकमगलूर, चौथा है टुमकुर, ठीक है। ये वो क्षेत्र हैं जो कि आपके आयरन ओर के लिए बहुत ज़्यादा फेमस हैं। अगले को देखिए, अब ये क्या हो रहा है, ये जो मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस डाले हैं ये आपके जनरली रिपीट नहीं हुए हैं, तो ये वो वाले क्वेश्चंस थे। अब थोड़ा सा जो आपका लेवल है वो डिफिकल्टी की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। ये आपसे पूछ लिया गया सीधा सीधा कि भाई जो आपके जो ये मुगल थी, ठीक है, जितने जो यहाँ पे जो मुगल थे जो मंगोल से आए थे, तो उनसे ये पूछ लिया गया कि वो आपके मातृक रूप से उनकी मम्मियाँ कहाँ से थीं, ठीक है, उनसे ये चीज़ पूछा गया। तो इसका उत्तर था चंगेज़ खान। ऑलराइट, अब चंगेज़ खान जो था मुगल अपनी माता की ओर से किसके वंशज थे, तो ये चंगेज़ खान था, ठीक है।
अपनी माता की ओर से चंगेज़ खान थे। चीन और मध्य एशिया में उनके कुछ हिस्सों पर हिस्सों पर शासन करने वाले मंगोल शासक चंगेज़ खान के वंशज से थे और पिता की ओर से वह आपके ईरान, इराक और आधुनिक तुर्की के शासक तैमूर का वंशज था। ठीक, तो मंग, मंगोल से आए हुए थे आपके कौन? मुगल। और इधर से आपके कौन सा वंश था? तो ये आपके तिमोर से आए हुए थे, आपके तैमूर का वंश था। ऑलराइट, ये भाई आपके बहुत ज़्यादा बार पूछा गया कि ट्रेन टू पाकिस्तान आपके इस किस तब इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो किसने लिखा है? वो आपके खुशवंत सिंह हैं। एक बार ज़रूर पढ़ना, ये मतलब आपके पार्टीशन से रिलेटेड कहानी इसमें बताई गई है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये पूछा गया है कि आपका पांचवा खेलो यूथ, खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ पे हेल्ड हुआ था? भाई ये वही कई बार आपसे पूछा गया, 2022 का ये आपका है। ठीक है, 2023 वाला एक्चुअली आपसे पूछा जा रहा है, अभी हाल फिलहाल में ही था। इसकी रैंकिंग्स वगैरह सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो पहला क्या है कि खेला, खेलो इंडिया यूथ गेम्स हर साल आता है, कब से शुरू हुआ? तो वो आपके 2018 से शुरू हुआ। ठीक है, कौन से स्पोर्टिंग इवेंट्स हैं आपके बच्चे अलग अलग आठ आठ अलग जगह पे इस बार हुआ था। कहाँ कहाँ हुआ था? वो आपका उत्तरी मध्य प्रदेश में हुआ था, दिल्ली में हुआ था आपके ट्रैक साइकिलिंग के लिए। ठीक है, और ये आपके हर साल अलग अलग जगह पे मनाया जा रहा है। इस बार कौन सा था? पांचवा था 2023 में। पहला कहाँ कब हुआ? 2018 में। तो पहले में आपके आ, कौन से राज्य जीता? तो उस राज्य का नाम था महाराष्ट्र। दूसरे नंबर पे कौन आया? हरियाणा। अधिकतर आप लोग क्या कर दोगे कि हाँ हाँ हरियाणा तो आपके स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो इसलिए हम लोग हरियाणा को फर्स्ट नंबर पे कर देते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना। और तीसरे नंबर पे जो जो आपके होस्ट कर रहा था इस पूरे स्पोर्ट्स को, यानी मध्य प्रदेश, वो आपके तीसरे नंबर पे आया। ठीक, आगे चलते हैं। ये आपसे पूछा गया और मैंने इसको कई बार क्लास में आपको बता दिया है कि कौन कौन से लीडर्स हैं। मैंने आप लोगों को लीडर्स के नाम भी लिखा दिए थे कि आपके हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन इसको किसने बनाया, ठीक है, एच एस आर ए की स्थापना किसने की? तो ये आपके भगत सिंह जी थे, इन्होंने 1928 में किया था। किसके किसके साथ किया था? तो वो आपके अलग और जो युवा क्रांतिकारी थे, जैसे आपके राम प्रसाद बिस्मिल जी थे, ठीक है, और फिर who was, और उसी के साथ साथ who was absconding after the Kakori incident, Pandit Chandrashekhar Azad थे, ठीक है। तो उसके बाद आपके और कौन था? तो आपके पंडित चंद्रशेखर आज़ाद जी थे। हालांकि होता क्या है, जो राम प्रसाद बिस्मिल वगैरह हैं ये आपके शहीद हो जाते हैं जब इनकी एच आर ए बनी हुई थी, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन। फिर उसके बाद एच आर ए जब आपकी फ्लॉप होने लगी, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि बहुत कम काम हो रहा था, तो उसमें भगत सिंह ने आपके सोशलिस्ट वर्ड, समाजवाद वर्ड को और जोड़ के क्या बोला कि अब हमें इसे फिर से करना चाहिए। इसलिए वो आपके 1928 में कहाँ मिलते हैं? तो ये आपके फिरोज शाह कोटला जो मैदान है, या मतलब फिरोज शाह कोटला जो आपका यहाँ मैदान है नई दिल्ली में, यहाँ पे ही आपके मिलते हैं और यहाँ मिल के एक प्रॉपर आपकी प्लानिंग चलती है। अगले क्वेश्चन, नूरजहाँ के बारे में पूछा है कि नूरजहाँ कौन थी, ये आप सभी को पता है, इन्हीं को आपके मेहरुनिसा बोला जाता है, ठीक है। मेहरुनिसा ही आपकी नूरजहाँ है। ये आपकी बीसवीं बीवी थी जहांगीर की। इसी के साथ साथ आ, क्या नाम है, ये आपके एक बहुत ही ग्रेट वज़ीर थे जिनका नाम जो मतलब अकबर के अंडर सर्व किए थे, तो ये उनकी क्या थी, उनकी बेटी थी। और नूरजहाँ ऐसा कहा जाता है कि ये आपके जो जहांगीर थे तो उन मतलब इनके जो पिताजी थे वो ज़्यादा आपके जहांगीर को देख रहे थे, ठीक है। मतलब कि यानी ये काइंड ऑफ ससुर द्वारा चलाया जा रहा था पूरा का पूरा शासनकाल जहांगीर के समय। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई, तो सॉरी कहाँ हुई आपसे पूछा गया। अगर आप लास्ट वाले लेक्चर को देखोगे तो मैंने वहाँ पे आपको बता दिया है कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है इसके बारे में मैंने सारी चीज़ें बता दी थी, कैसा हुआ क्या हुआ, ढाका, फिर एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस, वहाँ पे कौन आया था, नवाब सलीमुल्लाह थे ढाका के, ठीक है। कैसे कैसे आपके जो मोहम्मडन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस है वहाँ से आपके पॉलिटिकल पार्टी से बाहर हटाने का बैन शुरू, मतलब जो बैन था उसको हटा दिया जाता है। अब आपके क्या होंगी, अब आपकी पार्टियाँ बननी शुरू हो जाएंगी। हेलो, हाँ, तो फिर उसके बाद ये आपकी पार्टियां बननी शुरू हो जाएंगी। So all India Muslim League ये आपके कहाँ होता है, इस बार आपसे यही पूछा गया। तो नवाब सलीमुल्लाह के ही वहाँ के नवाब थे सलीमुल्लाह, जिन्होंने जिन्होंने यहाँ पे क्या की थी, इसकी अध्यक्षता की थी। कहाँ की थी, तो ढाका बांग्लादेश में की थी, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। फिर आपसे पूछा गया है कि कौन से वो कप्तान हैं भारतीय क्रिकेट के जिन्होंने सबसे ज़्यादा ओडीआई खेलते वक्त वो कैप्टन रहे हैं, तो कौन सा है, तो भाई कौन से हैं, तो आपके महेंद्र सिंह धोनी जी हैं। और इन्होंने आपके 2007 से 2018 तक ये लगातार इस 11 साल के लिए भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान थे। इन्होंने इसमें 200 मैचेस खेले हैं, ठीक है, कप्तानी कप्तानी में। अगला है कितने पाकिस्तान, ये कितने पाकिस्तान करके एक बहुत प्यारी, ये किटानी पाकिस्तान लिख दिया गया गलती से, it is कितने, कितने पाकिस्तान, किसके द्वारा, कमलेश्वर। कमलेश्वर ना आपके एक बहुत बहुत बढ़िया राइटर रहे हैं, ये आपके आज़ादी के बाद के भारत के बहुत अच्छे राइटर रहे हैं, जो कि आपके उस समय के पार्टीशन को, उसके दुख को, जो आपका जो बंटवारा हुआ था उसके दुख के बारे में जब लिखा जाता है तो उसमें आपके एकदम पूर्ण यथार्थवाद रूप से कोई अगर जो आपकी कहानी लिखी गई थी या उपन्यास लिखे गए थे तो उन कहानियों उपन्यासों में आपके कितने पाकिस्तान जो उपन्यास है वो सबसे मतलब क्या नाम है सबसे अच्छी मानी गई है उस उपन्यास को। कमलेश्वर हिंदी साहित्य के आपके बहुत ही बड़े समीक्षक भी रहे हैं, ठीक है। तो कमलेश्वर द्वारा आपके कितने पाकिस्तान लिखा गया है। गोपाल प्रसाद दुबे के बारे में फिर से आपका वही प्रश्न प्रश्न आ गया कि गोपाल प्रसाद दुबे जो हैं ये आपके इंडियन क्लासिकल डांसर हैं और कौन से डांसर से हैं, तो ये बच्चे वही आपके छऊ नृत्य से हैं, चाव लिखा हुआ इट्स छऊ, छऊ नृत्य से हैं। इनको आपके पद्मश्री भी मिल चुका है 2012 में।
अगेन जो हम लोगों ने क्लास में न जाने कितनी बार कर लिया, इंडियनाइजेशन ऑफ आर्म फोर्सेज 1932 में क्यों हुआ, बिकॉज ऑफ साइमन कमीशन, आपके साइमन कमीशन की वजह से होता है। साइमन कमीशन कब आया, तो ये आपका 1928 में आया। तो ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे पूछी गई हैं बार बार। तो इस बार सीधा सीधा आपसे बस यही पूछ लिया। अगर कल को आपसे पूछ ले who was the all white commission, आपके ऑल वाइट कमीशन कौन था, तो वो भी आपके साइमन कमीशन ही होगा उसका उत्तर, ठीक है। तो there was a group of British member from the United Kingdom who came to India in 1928 to study constitutional reforms. United Kingdom से ब्रिटिश सदस्यों का एक समूह था जो 1928 में संवैधानिक सुधार का अध्ययन करने के लिए भारत आया था। क्यों आया था? संवैधानिक सुधार का अध्ययन करने के लिए। कौन सा था वो संवैधानिक सुधार, या कौन सा था, तो वो कौन सा था, तो वो बच्चे आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 था, ठीक है। यानी कि government of India act, Bharat सरकार अधिनियम 1919 था। Which schedule contains provisions related to the administration. ये मैंने आप लोगों को न जाने कितनी बार कराया है कि भाई आपके अमैत्रीमी, मैंने हर बार ऐसे याद कराया था कि क्लास में कि भाई आपके अगर पूरा इंडिया में तो आपसे ये चीज़ पूछी गई थी कि कौन सा वो शेड्यूल है। मतलब मैं जब भी कभी क्लास में भी आप लोगों को पढ़ाया तो यही बताया था कि अगर यदि आपके पूरे भारत का पूछा जाए बस इन राज्यों को छोड़ के, तो वो आपके पांचवें अनुसूची में है भारत संविधान के, ठीक है। और यदि अगर आपसे ये पूछ लिया जाए सिर्फ अमैत्रीमी, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, अगर बस इन चारों राज्यों के बारे में पूछा जाए तो वो कौन सा हो जाएगा, तो वो आपके सिर्फ किसमें है, अनुसूची 6 में है। इस पे जो इसमें क्या बनेगा, तो आपके ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स बनेंगी और वो किसके डायरेक्टली अंदर आ जाएंगी, वो आपके राज्यपाल गवर्नर के अंडर आती हैं। कई बार हमने इस चीज़ को बता रखा है, बोडोलैंड वगैरह जब इन सब की बात होती है तो उन सब के अपनी खुद की ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स चल रहे होते हैं। तो असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को किसमें रखा गया है, छठी अनुसूची में रखा गया है। बाकी जितने भी जो आपके जनजाति हैं पूरे भारत प्रदेश के, वो कहाँ डाले गए हैं, तो उनको आपके पांचवीं अनुसूची में डाला गया है। मतलब जितने जनजातियों वाले प्रदेश हैं जहाँ पे मेजॉरिटी में जनजाति मिलती है, उन्हें कहाँ डाला गया है, तो वो आपके पांचवें शेड्यूल में डाला गया है। अगला पूछा गया है कि बच्चे आपके जाफना, इसका नाम ना जाफना है, जाफना लिख लेना। अगर आप लोगों ने जॉन अब्राहम की एक मूवी आई थी मद्रास कैफे, ठीक है, तो मद्रास कैफे में बच्चे आपके क्या होता है, ऑपरेशन कैक्टस करके एक आपका कैक्टस चला, मतलब ऑपरेशन कैक्टस चलाया गया था। किसके द्वारा, श्री राजीव गांधी जी द्वारा चलाया गया था। जब वहां पे आपके क्या हुआ था, इट्स जाफना, जाफना, जिसमें कि जो आपके गृह युद्ध छिड़ गया था आपके श्रीलंका में, किसके बीच में? ये आपके छिड़ा था सिन्हालियों के बीच में, और सिन्हाली ये बौद्ध धर्म के हैं, और आपके किसके बीच में? श्रीलंकन तमिलियंस के बीच में। ये जो आपके तमिलियंस थे वो अपने आप को श्रीलंका के मूल तमिलियंस बोलते थे। इन दोनों के बीच में ना आपके गृह युद्ध छिड़ा था। तो ये आपके सबसे ज़्यादा अगर कहीं मारकाट हुई थी तो ये आपके कहाँ हुई थी? ये आपके जाफना के पोर्ट पे हुई थी। अब बच्चे जैसे मान लो कि अगर आपका श्रीलंका है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे आपका let's say this is your India, ये आपका रामेश्वरम वाला हल्का सा है, ऐसे हो जाएगा यूं लाइक this, और ये फिर आपका ऐसे चलेगा, ठीक है। तो श्रीलंका आपका ऐसे है, इसको आपके और क्या बोलते हैं? पाक का दर्रा भी बोलते हैं, पाक स्ट्रेट कहते हैं आपके, पाक स्ट्रेट। इसी को आपके एडम्स ब्रिज भी बोलते हैं, एडम्स ब्रिज। और इसी को और क्या आपके बोलते हैं? तो इसी को आपके श्री राम सेतु बोलते हैं, राम सेतु, राम सेतु, ठीक है। तो ये वो आपके पाक का दर्रा है जिसको एडम्स ब्रिज बोला जाता है, और साथ में आपके राम सेतु इसी को बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये जो बच्चे ये पोर्ट है ना, ये आपका क्या है? ये आपके जाफना का पोर्ट है, जाफना का बंदरगाह है। और ये एकदम आपके उत्तरी में ही आपके क्या पड़ेगा, ये पूरा जो प्रांत है आपका जाफना का प्रांत है, यहीं पे आपके सबसे ज़्यादा गृह युद्ध छिड़े हैं, ठीक है, जो अभी श्रीलंका में होते। आपका जो ये गृह युद्ध है 2004-2005 तक चला है ये गृह युद्ध, ठीक है। और जो हम्बनटोटा पोर्ट है वो आपके बच्चे यहाँ पे हम्बनटोटा पोर्ट है, जिसको किसने कैप्चर कर लिया है? कैप्चर क्या कर लिया? आपके लीज पे ले लिया था। लीज पे मतलब इस किसको दिया गया है? तो ये आपके चाइना को दिया गया है। और बस इतना बहुत है इसके लिए। तो तमिल आबादी के लिए जाना जाने वाला जाफना प्रायद्वीप, ये बच्चे आप लोग जापान मत कर लेना, जापान है या जापान नहीं है, गलती से हो गया, it's your Jaffna, फिर से लिख दे रहा हूँ, जाफना प्रायद्वीप श्रीलंका के किस भाग में है? तो ये आपके उत्तरी प्रांत में है, ठीक है। ये आपका पूरा प्रॉपर उत्तर था। कहाँ पे है? श्रीलंका में। श्रीलंका में कहाँ? उत्तरी भाग में। ये देख लो ना, ये श्रीलंका है, ये आपके एकदम उत्तरी भाग जो है वहां पे क्या है? जाफना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब आपसे पूछा गया कि कोंगम पट्टू एवी मुरुगैयन, जाहिर सी बात है अगर ये एक साउथ इंडियन नाम लग रहा है, साउथ इंडियन नाम है तो किसका होगा भाई? अब हर जगह आपको, अब क्योंकि म्यूजिक का नाम आया, डांस का तो, तो आप फिर भी शायद एक बार को भरतनाट्यम करके आ जाते, लेकिन आपसे म्यूजिक के बारे में पूछा गया है कि कोंगम पट्टू एवी मुरुगैयन ये आपके कौन से प्लेयर हैं, ये कौन से शास्त्रीय संगीत के प्लेयर हैं आपके, ठीक है, कौन से वाद्य यंत्र के वादक हैं। तो ये बच्चे आपके प्राचीन कर्नाटक संगीत वाद्य यंत्र थविल, उसे ना थविल बोला जाता है, ठीक है, थविल के क्या हैं, वादक हैं। इस चीज़ के लिए उन्हें 2022 में भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, ठीक है।
ये अभी तक आपके क्वेश्चन पूछा नहीं गया था, अभी जाके आपका ये क्वेश्चन आया है, तो हो सकता है दूसरे दूसरे शिफ्ट्स में आपके क्वेश्चंस रिपीट हो जाएं, कृपया इसको आप लोग देख के जाएं। अब पूछा है कि भाई वाटर साइकिल किस चीज़ से रिलेटेड है। अब किस चीज़ से रिलेटेड ये ऑप्शन तो नहीं पता है, पर हाँ आपके वाटर साइकिल से क्या-क्या चीज़ें होती हैं हम लोग उसको देख लेते हैं। तो देखो बच्चों, पहला जो प्रोसेस होता है उसको क्या बोलते हैं, उसमें आपकी सबसे पहले तो इवेपोरेशन होता है। वाटर साइकिल अगर आप लोगों ने पढ़ी होगी तो पूरी की पूरी, ठीक है, अगर बचपन में कभी-कभी जल चक्र पढ़ा ही होगा ना कि भैया ये आपका समुद्र है, ठीक है, इसके आगे ये आपका क्या है, ये आपका लैंड फॉर्म है, फिर उसके ऊपर ये आपका क्या हो जाएगा, तो भाई ये आपका वाटर मतलब बादल बन जाएंगे। बादल पहले क्या करेंगे, तो ये आपके बारिश करेंगे, ठीक है, मतलब फिर उसके बाद एक्चुअली बादल बारिश करने से पहले आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से दरअसल ये आपका सूर्य है, सन, सन क्या करेगा, तो सन से एक्चुअली वो जो पूरा पानी है ये इस तरफ को एब्जॉर्ब हो जाएगा, ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको आपके वाष्पीकरण बोलते हैं, यानी इवेपोरेशन बोलते हैं। फिर उसके बाद क्या होगा, आपका ट्रांसपीरेशन हो जाएगा। ट्रांसपीरेशन के बाद फिर क्या होगा, कंडेंसेशन हो जाएगा। जब बच्चे आपके जो पानी यहाँ से जाएगा हवा में अटकेगा, फिर वहाँ पे उसका कंडेंसेशन होगा यानी ठंडा हो जाएगा जब बादल ऊपर जाएंगे। फिर आपका क्या होगा, उसके बाद आपके रेनफॉल होगी, फिर रेनफॉल होने के बाद आपका फिर से क्या हो जाएगा, फिर से आपका इवेपोरेशन हो जाएगा। तो ये अगर ऐसे नीचे जा रहा है, ये ऐसे ऊपर जा रहा है, ठीक है, इसीलिए आपका कैसा बन जाएगा, आपके वाटर साइकिल की तरह बन जाएगा। तो प्रक्रियाएं क्या क्या है इसमें, आपका एक तो है आपके ट्रांसपीरेशन यानी कि वा, वाष्पोत्सर्जन है, फिर उसके बाद आपके क्या है, कंडेंसेशन है यानी कि आपके संघनन है। संघनन यानी कि बच्चे एक साथ सारे के सारे जो भी आपके पार्टिकल्स हैं वाटर के ऊपर जाके ठंडे होके एक साथ मिल जाते हैं और क्या बना देते हैं, बादल बना देते हैं। और फिर उसके बाद आपके क्या हो जाएगा, वर्षा हो जाएगी, और वर्षा के बाद फिर आपके किस तरीके से अपवाह है, यानी कि let's say अगर ये बारिश आपकी यहीं कहीं होती है, ठीक है, जैसे मान लो अगर आपकी बारिश यहाँ पे हो गई तो यहाँ से फिर ये क्या हो जाएगा, सारे नदियों में आपका जाएगा, और नदियों से जाने के बाद फिर से आपका किसमें चलाएगा, समुद्र में चलाएगा। कुछ नदियों से जाने के बाद भी आपका क्या हो जाएगा, तो ये बच्चे ऐसे एब्जॉर्ब हो जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद मतलब यही आपका जो पूरा एक वाटर साइकिल ऐसे चल रहा होता है। I hope इतना समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि आपके ना ब्लड प्रेशर नमक से किस तरीके से रिलेटेड है। तो भाई देखो, अगर आप ना बहुत ज़्यादा नमक खाते हो तो ये क्या होता है, आपके रक्तचाप को बढ़ाता है। इसलिए अगर आपने देखा हो तो पतंजलि वगैरह आपके, पतंजलि वगैरह के अब क्या आ रहे हैं, तो अब आपके आ, इनके द्वारा ना बिना आयोडीन वाले नमक आ रहे हैं या फिर सेंधा नमक आ रहे हैं। सेंधा नमक के लिए बोला जाता है कि वो आपके जो रक्तचाप है उसको बढ़ने नहीं देता है। इसीलिए आप देखोगे तो बच्चों आपके लो सोडियम नमक आप लोगों को दिया जाता है। मतलब जिसको भी रक्तचाप हाई बीपी की प्रॉब्लम होती है तो उसको कहा सबसे पहले यही बोला जाता है कि भाई आप जो हाई सोडियम वाले जितने भी नमक है उनको खाना बंद करो, लो सोडियम वाले नमक खाओ। इसलिए टाटा में भी आपके एक नमक आता है जो थोड़ा महंगा आता है, उसका नाम क्या है, लो सोडियम सॉल्ट होती है। वो हरे रंग वाला पैकेट होता है ना, वो चीज़ एक ऑरेंज कलर का होता है, एक हरे रंग का होता है। तो इसी में ही आपके अच्छा ये होता क्यों है, तो बच्चे क्या होता है ना, ये आपके सॉल्ट इंक्रीज करता है ब्लड प्रेशर को, ताकि salt helps your body retain water, ताकि जो ये जो सॉल्ट है ना, सॉल्ट आपके बॉडी में आपके पानी को रोकने के लिए मदद करता है। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा सॉल्ट खाओगे तो क्या हो जाएगा, तो बच्चे जब आपके बहुत ज़्यादा पानी आपकी बॉडी में रुकने लगेगा ना, तो इसकी वजह से आपका क्या होगा, ये आपके और ज़्यादा आपकी जो नसें हैं उसमें आपके और जो आपकी रक्त वाहिकाएँ हैं, ठीक है, ब्लड वेसल्स, उसमें क्या कर देगा, उसमें ना ये आपके बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा प्रेशर लगाएगा, ठीक है। और जब वो एक्स्ट्रा प्रेशर लगाएगा उसकी वजह से क्या हो जा जाता है, आपके उच्च रक्तचाप हो जाता है, ठीक। तो ये आपके क्या करेगा, रक्त वाहिका में अतिरिक्त दबाव लेगा, ठीक है, एक्स्ट्रा प्रेशर लगाएगा, अतिरिक्त दबाव देगा ब्लड वेसल्स में। और जब पानी बच्चे अतिरिक्त दबाव ऐसे देगा, पानी रुक के फिर बहुत तेज दबाव देगा, तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से आपका यहाँ पे उच्च रक्तचाप बनना शुरू हो जाएगा। अगले पे चलते हैं। फिर बच्चे आपसे ना ये रैंक पूछी गई है कि जो क्रॉप्स हैं, जो फसलें हैं आपकी, उन फसलों के उत्पादन में इन भारत जो है किसमें प्रथम स्थान पर है। तो भारत आपका <coughs> एक मिनट <coughs> सॉरी, तो जो आपके भारत है, ये बच्चे आपसे पूछा गया है कि कहाँ कहाँ पे प्रथम स्थान पर है। तो भाई देखो, भारत दालों और कपास में सबसे बड़ा उत्पादक है, ठीक है, सबसे ज़्यादा कुछ प्रोड्यूस करता है। अभी तक क्या होता था कि हम लोगों को बोला जाता था कि शिप टू माउथ, ठीक है, हमने कल पढ़ा था लास्ट क्लास में। तो यहाँ पे क्या है अब, लेकिन जो भारत हो गया सबसे बड़ा उत्पादक हो चुका है दालों का और कपास का। दुनिया में सबसे ज़्यादा भारत में, मतलब भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा चावल, गेहूँ, चावल, गेहूँ, ठीक है, और उसके साथ साथ बच्चे आपके मूंगफली, इसका दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। कभी कभार अच्छा चावल में क्या हो जाता है, इंडिया विश्व में नंबर वन पे हो जाता है, कभी कभार नंबर टू पे होता है, तो आपका ना चलता रहता है। सबसे बड़ा आपका चावल है। गेहूँ में भी दूसरे नंबर पे, पहले नंबर पे कौन है, रशिया है, सॉरी रशिया नहीं यूक्रेन है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका क्या हो जाएगा, मूंगफली का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। अब देखो बाजरा में भारत नंबर वन पे है, फिर नाइजीरिया आता है। आप लोग ये मत करके आ जाना कि नाइजीरिया पहले पे आता है, भारत दूसरे पे आता है, नहीं, बाजरा में भारत नंबर वन पे आता है। चावल में चीन नंबर वन पे आता है, भारत नंबर टू पे। कभी कभार बच्चे सालाना रिपोर्ट्स आपकी चेंज होती रहती हैं, कभी कभार ये आपके जो भारत है वो नंबर वन पे हो जाता है और जो चीन है वो आपके नंबर टू पे होता है, तो उनके बीच में चलता रहता है। नंबर थ्री पे वियतनाम वगैरह चलते रहते हैं। कभी कभार कंफ्यूज मत हो जाना कि आपके वियतनाम वगैरह नंबर वन पे हो जाए, ठीक है, ऐसा नहीं होगा। आपके चावल के मामले में आपका भारत या तो नंबर वन पे रहेगा या नंबर टू पे रहता है। कभी हमें बोला जाता था कि we are the हमें बोला जाता था कि हम लोग शिप टू माउथ हैं, मतलब जब वो अपने यहाँ से जब जापानी का जहाज़ भेजते थे तो कहते थे शिप टू माउथ, बस किसी का पेट भरने के लिए जा रहे हैं। अब हम जो हैं पूरे विश्व का पेट भर रहे होते हैं, भारतीय किसान हमारे जो हैं वो विश्व का पेट भर रहे होते हैं। चावल में चीन नंबर वन पे है, भारत नंबर टू अभी के लिए। सौरघम, सौरघम में बच्चे एक आपका होता है, उसमें आपके अमेरिका सबसे ज़्यादा है, फिर उसके बाद आपके नाइजीरिया है और फिर आपके भारत आ जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। अगला एक आपसे मुद्रा लोन से सीधा सीधा पूछ लिया गया, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, इसको ना मुद्रा ही नाम दिया गया है, ठीक है। तो इसमें पूछ लिया गया कि आपकी सबसे ज़्यादा अमाउंट, मैक्सिमम लोन की अमाउंट कितनी है, तो वो कितनी है भाई, वो आपकी दस लाख रुपए है। अच्छा, तो क्या क्या इसमें किस किस तरीके के आपके लोन होते हैं, तो देखो इसमें ना आपके मैक्सिमम क्या है वो है आपके दस लाख तक का, और मिनिमम क्या है वो अभी हम लोग डिस्कस करते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो आपके लोन दिया जा सकता है वो आपके दस लाख का दिया जा सकता है, ठीक है। मुद्रा है क्या ये योजना, ये दरअसल बच्चे आपके फाइनेंस कराएगा, रीफाइनेंसिंग एजेंसी है ये आपके M U D R A. तो इसमें जो आपके मुद्रा में जो आर ए है ना, इसका मतलब यही है रीफाइनेंस एजेंसी, और किस चीज़ के लिए, for the development and entrepreneurship, ठीक है। तो ये आपके उद्यमिता के लिए है और आपके विकास के लिए रीफाइनेंसिंग एजेंसी है। रीफाइनेंसिंग एजेंसी क्या होता है कि मान लो एक तरफ आपका बैंक है, कि अगर आपके एक तरफ आपका बैंक है और ये आप हो, ठीक है, जिसको आपको क्या चाहिए, पैसे चाहिए, तो अब बैंक हर जगह नहीं पहुंच सकता, तो यहाँ से ये क्या कर देगा, ये आपके ना एक इंटरमीडियरीज जो बिचौलिए होते हैं, बिचौलिए क्या होते हैं एक्चुअली बच्चे, ये आपके बैंक हो गया, इसी के साथ साथ ना एन बी एफ सीज भी लोन देती हैं, तो काइंड ऑफ ये वहाँ तक आपके उन लोन्स को पहुँचाएगा। इनके द्वारा जो पैसे हैं, क्योंकि बैंक और एन बी एफ सी में तो बहुत पैसा है, यहाँ पे आप हम जैसे जिस किसी को भी उद्यमिता करनी है, ठीक है, कंपनी खोलने कुछ भी करना है, तो उन लोगों को ये जो रीफाइनेंसिंग एजेंसी है ये क्या करेगी, बैंक वगैरह से पैसे लेके और फिर आपके पास उस पैसे को दे देगी। या हो सकता है कि आपको डायरेक्ट पैसे ना देके, मान लो कि आपको कहीं और से लोन चाहिए था कि, या फिर एक कुछ खरीदना है, let's say अगर यहाँ पे आपको एक बड़ी सी अपनी प्रेस की इंडस्ट्री लगानी थी, ठीक है, तो आपने यहाँ पे एक मशीन खरीद ली, तो इस मशीन का जो ओनर है उस ओनर को क्या कर देगी, ये जो बैंक है इसके द्वारा जो मुद्रा लोन है वो डायरेक्ट उस ओनर के अकाउंट में चला जाएगा और आपके अकाउंट से डेबिट हो जाएगा और आपको उसके पैसे देने होंगे बाद में, ठीक है। तो ये आपके दस लाख तक का मैक्सिमम हो सकता है। तीन तरीके के लोन्स आते हैं। एक आपका बच्चे शिशु लोन है जो कि आपके पाँच हज़ार साल, पाँच हज़ार और पचास हज़ार तक का होता है। फिर एक आपका किशोर है, किशोर में आपका क्या हो जाता है, ये आपके पचास हज़ार से लेके ये, अच्छा यहाँ पे ना लिखा नहीं है, तो ये आपके पचास हज़ार से लेके पाँच लाख तक का होता है ये लोन, ठीक है। और जो तीसरा है, तीसरा भी लिख लेना, तीसरा आप यहाँ लिख लेना, उसका नाम है तरुण, तरुण, तरुण लोन या तरुण लोन अगर लिखा हुआ है यहाँ पे ऋण, ठीक है।
तो बच्चे जो आपका ऋण है, ये आपका ऋण तरुण ऋण, ये आपका कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा? तो पाँच से लेके दस लाख तक, सॉरी पाँच लाख से दस लाख तक का होता है, ठीक है। पाँच लाख से लेके ये आपके दस लाख रुपए तक का जो लोन होता है, इसको आपके क्या बोला जाता है? तरुण बोला जाता है, ठीक। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, अगले पे चलते हैं। मू ये मूवी सिंह एक आपके पूछे गए कि जो मूवी सिंह है, मूवी मूवी नाम था उनका, ठीक है। मूवी सिंह आपके कौन से नृत्य से हैं? वैसे वो एक्चुअली मूवी थे, मूवी नाम है। मूवी सिंह आपके कौन से नृत्य से संबंधित है? तो बच्चे इसमें आपका क्या हो जाएगा, ये आपके मणिपुरी, उत्तरी मणिपुरी से, बेसिकली आपके उत्तरी नहीं है, उत्तर इसका क्या हो जाएगा, मणिपुरी जो आपका नृत्य है उससे है आपके मूवी सिंह, ठीक है। अब उसके बाद आ जाता है कि कौन कौन से राज्य हैं जिनकी सबसे ज़्यादा राज्यसभा में सीट है। तो सबको पता है इसका उत्तर कि आपके उत्तर प्रदेश है, कितनों के साथ, इक्कीस इकतीस सीट है। फिर आपके महाराष्ट्र है, कितना, उन्नीस सीट है। सबसे ज़्यादा आपके अगर कोई लोकसभा है जहाँ पे आपके सबसे ज़्यादा अगर सीट है तो कहाँ है, वो आपके बच्चे उत्तर प्रदेश की है, ठीक है। चार सौ तीन सीट्स हैं। वैसे जो ये सीट नहीं, वैसे आपकी चार सौ तीन नहीं है, वैसे तो आपकी लोकसभा की अगर सीट की बात करें तो आपके सत्तर बहत्तर सीट्स हैं उत्तर प्रदेश की। ये आपकी जो पूछी जा रही है, ये पूछी जा रही है विधानसभा की, ठीक है। यहाँ पे ना इसको लिख लेना, लोकसभा नहीं, ये आपके विधानसभा में, विधानसभा की अगर सीट पूछी जाए विधानसभा की, तो सर्वाधिक कौन सा हो जाएगा, तो ये आपका उत्तर प्रदेश है। कितनी सीट्स हैं, चार सौ तीन सीट्स हैं, ठीक है। उसके साथ साथ आपके राज्यसभा में आपके कितना है, ये नॉर्थ नहीं है, ये आंसर होगा इसका, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में ये आपका क्या हो जाएगा, ये इकतीस हो जाएगा। और अगर लोकसभा की बात की जाए तो लोकसभा में भी किसकी सीट है, तो वो आपके यूपी की है सबसे ज़्यादा सीट। और ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि कितनी सीट्स हैं, कमेंट में बताओ how many seats, ठीक है। तो ठीक है, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा इसका। अगला है कि ये जो आपके गोमतेश्वर हैं, ठीक है, श्रवण बेलगोला में एक बच्चे का, अच्छा आपका ना एक मंदिर है कर्नाटका में श्रवण बेलगोला करके, तो स्थित गोमतेश्वर की मूर्ति किस पत्थर से बनी है? तो भाई आपसे ना ये पूछा जा रहा है कि आपके श्रवण बेलगोला में ये आपके एक तो पहली चीज़ कहाँ का है, ये आपके गंगा डायनेस्टी ने बनवाया था, ग्रेनाइट पत्थर की बनी हुई है, ठीक है। और ये आपके गोमतेश्वर बाहुबली की मूर्ति है, ये कौन से धर्म से बिलोंग करती है, तो जैन धर्म से बिलोंग कर देती है। सारा लिख लेते हैं, ठीक है।
किसकी है ये प्रतिमा? तो ये आपके बाहुबली की है। ये बाहुबली कौन है? जो माहिष्मती वाले बाहुबली नहीं है, ठीक है। श्रवण बेलगोला ये आपके है कहा? तो वहां पे आपके बच्चे गोमतेश्वर की मूर्ति है, ठीक है। ये पूछा गया कौन से पत्थर से बनी है, तो पहली चीज इसका ये तो उत्तर है, ठीक है, जिसका नाम क्या है? ग्रेनाइट पत्थर से बनी है। बनवाया किस वंश ने था? तो भाई गंगा वंश ने बनवाया था, ठीक है। गंगा वंश, पश्चिमी गंगा वंश। पूर्वी गंगा वंश ने तो आपके क्या बनवाया था? उन्होंने आपके कोणार्क का मंदिर बनवाया था। ये पश्चिमी गंगा वंश की बात हो रही है, तो गंग वंश ने बनवाया था। कहाँ पे बनवाया है? अच्छा ये है कहाँ पे? तो ये आपका कर्नाटका में है, ठीक है। इसी के साथ साथ और आपका इसका क्या उत्तर हो जाएगा, ये कौन से धर्म का है? तो आप लोग धर्म का नाम लिख लो। धर्म कौन सा है? तो भाई जैन धर्म है। जैन धर्म से रिलेटेड ये आपकी पूरी बात की जा रही है श्रवण बेलगोला में। और बेलगोला आपके श्रवण बेलगोला क्या है? ये है आपके वो मंदिर का नाम। और गोमतेश्वर क्या है? तो ये वो मंदिर का नाम, मूर्ति का नाम है, ठीक है। तो I hope इतना आप लोगों को समझ में आ गया होगा और आपने स्क्रीनशॉट ले ली होगी, ठीक है। अगला है आपका मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स जो है, ठीक है, मोर्ले मिंटो सुधार, ये आपके कौन से एक्ट से थे? तो दोनों लिख लेते हैं ना, दोनों सुधारों का नाम लिख ही लेते हैं हम लोग, एक काम करते हैं। एक चीज़ ना ध्यान रखना कि इसमें जो पहला शब्द और जो दूसरा शब्द है, तो जो पहला शब्द होगा ना वो आपका उस समय का secretary, secretary of state of India होगा, ठीक है। ये एक आपके ना मंत्रिमंडल के कैबिनेट मिनिस्टर की पद था ये उस समय, तो कैबिनेट मिनिस्टर होगा। और जाहिर सी बात है मिनिस्टर के नीचे ही आपके कौन आते हैं? ऑफिसर आते हैं, ठीक है। और मिंटो कौन था? ये जो दूसरा पद था ये था आपका भारत का वाइसरॉय, वाइसरॉय ऑफ इंडिया, ठीक है। तो अगर मोर्ले मिंटो की बात की जा रही है तो उस समय आपके जो वहाँ का जो लॉर्ड रहा होगा, लॉर्ड मोर्ले, वो क्या रहा होगा? वो यहाँ का secretary of state of India रहा होगा उसका पद। और मिंटो कौन था? तो इस समय आपके यहाँ का वाइसरॉय कौन था? तो आपका मिंटो था। तो आपके मोर्ले मिंटो अगर सुधार की बात की जा रही है तो ये आपके कौन से एक्ट की बात की जा रही है? आपके भारत सरकार अधिनियम 1909 की बात की जा रही है। तो भारत सरकार अधिनियम 1919 को क्या बोला जाता है? तो इसको आपके बोला जाता है मोंटेगू। ये आपसे ये चीज़ भी पूछ ही ली गई है, फिर से रिवाइज कर लो। मोंटेगू चेम्सफोर्ड सुधार, ठीक है। और ये जो सुधार है ये आपका कहाँ हो जाएगा? तो ये आपका 1919, ठीक है। कब आया? 1919 आया। कौन सा अधिनियम इससे जाके बना आपका? तो उसका नाम था आपका भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट या अधिनियम 1919। ठीक है, तो ये चीज़ें हो जाएंगी। आशा करता हूँ स्क्रीनशॉट ले लिया होगा इसका। आगे चलते हैं। ठीक है, तो ये देखा, इस बार आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ क्वेश्चंस आपके इसमें मैंने वो डाले हैं जो कि हाँ रिपीट हो रहे हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस अब आपके जो डिफिकल्टी लेवल है वो थोड़ा-थोड़ा इसका बढ़ता जा रहा है। कुछ-कुछ जगह पे आपकी डिफिकल्टी बढ़ी है, कुछ-कुछ जगह पे नहीं। मैथ आपकी थोड़ी आसान आ गई थी, लेकिन वही है, इसमें जो आपका आइडियल स्कोर होना चाहिए, आइडियल अटैम्प्ट होना चाहिए, वो आपका कितना होना चाहिए, वो आपके 30 से 35 का आइडियल अटैम्प्ट होना चाहिए। ठीक है, सबसे बेस्ट जो अटैम्प्ट काउंट होगा वो आपके 30 से 35 का काउंट होगा। अब कुछ ही दिन बच गए हैं इस पूरे एग्जाम्स को ख़त्म होने के लिए। आज जो आपकी तारीख है, यहाँ से आपके पास एक हफ्ता बचा हुआ है। ये आपके बच्चों 24 और 23 नवंबर के जितने भी प्रमुख प्रमुख चीज़ें थीं उनको, और जो यूनिक थी, जो बार बार रिपीट नहीं हुए हैं, तो सिर्फ उन्हीं को ही हम लोगों ने यहाँ पे इस क्वेश्चंस को लिया है। बाकी क्वेश्चंस को हमने पीछे आपके जितने भी एनालिसिस डाले हैं, जो हमारी जो पूरी निचोड़ सीरीज चल रही है, उसमें हम लोगों ने इस चीज़ को दिखा रखा है। तो आशा करता हूँ कि जिन बच्चों का अब बस थोड़े बच्चों का एग्ज़ाम बचा है, जिनका भी आपका ये एग्ज़ाम बचा हुआ है, सबको ही आप लोग अच्छे से पढ़ रहे होंगे। ठीक है, इन सीरीज़ को ज़रूर देखो। जिनका हो चुका है वो इस पूरी सीरीज़ को दूसरों के साथ शेयर करो। एसएससी जीडी का जो प्रहरी बैच है उसको आप लोग ज़रूर ज्वाइन करो, अगर आपको यहाँ पे जीडी में अगर वर्दी का आपको अपना सपना पूरा करना है तो। ठीक है, इसी के साथ ऑल द वेरी बेस्ट, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।